नीतीश और Tejashwi की सरकार ने जातीय गणना की रिपोर्ट इस मकसद से जारी करवाई थी कि एनडीए को नुकसान और उन्हें फायदा पहुँचे, लेकिन कहीं ना कहीं ये दांव उन पर ही उल्टा पड़ता हुआ नजर आ रहा है। और साफ शब्दों में समझा जाए तो Tejashwi यादव का मुख्यमंत्री बनने का सपना अब उन पर भी पानी फिरता हुआ नजर आ रहा है। जुड़ चुके हैं वरिष्ठ सहयोगी आशुतोष मिश्रा। सर, किस तरीके से इसे लिया जा सकता है और फिर जो उम्मीद थी उन पर कैसे पानी फिरता हुआ नजर आ रहा है?
देखिए, अति पिछड़ा प्रकोष्ठ के रामबली सिंह चंद्रवंशी हैं, आरजेडी कोटे के विधान पार्षद हैं, विवादों में रहते हैं, ऐसे बयान देने को लेकर कुछ ऐसा बोल जाते हैं जो कि सुर्खियां बटोरती है, लेकिन वो विवादों में भी घिर जाते हैं।
जी। जी। हम्म।
इससे पहले उन्होंने Tejashwi यादव शराबबंदी वाले पर एक स्टिंग ऑपरेशन हुआ था, उसमें कह रहे थे कि Tejashwi यादव भी अगर सीएम रहते तो शराबबंदी खत्म हो जाती, बन जाते तो।
जी।
इस तरह से उनका नाम उस समय सुर्खियों में आया था। खैर, फिलहाल उन्होंने यही मांग की है कि चूंकि अति पिछड़ों की आबादी 36 से ज़्यादा है, यानी करीब सैंतीस फीसदी के आसपास है, तो उसी बिरादरी से, उसी समाज से बिहार का मुख्यमंत्री होना चाहिए।
जी। जी।
यानी कि एक तरीके से कहा जाए तो वो अपने ही जो नेता हैं या मुख्यमंत्री पद के जो दावेदार हैं Tejashwi यादव, और जिनके नेतृत्व में चुनाव लड़ने की बात खुद सीएम नीतीश कुमार ने 2025 में कही है, उन्हीं की उम्मीदों को, उम्मीदों पर पानी फेरते नजर आ रहे हैं या उनकी दावेदारी पर, उनकी ताजपोशी पर प्रश्न चिन्ह लगा रहे हैं, ग्रहण लगा रहे हैं, एक तरीके से कहा जाए तो गलत नहीं होगा।
हम्म। जी। जी।
30 जातियां हैं ओबीसी में, Tejashwi यादव ओबीसी से आते हैं, उसमें से अकेले जो 27 फीसदी के आसपास है, उसमें से चौदह, साढ़े चौदह के आसपास में, चौदह दशमलव छब्बीस फीसदी के आसपास में यादव बिरादरी के लोग ही हैं।
जी।
नीतीश कुमार भी उसी पिछड़ा समाज से ही आते हैं।
जी।
<clears throat> टू पॉइंट एट एट कुर्मी की जाति का आंकड़ा जो है वो आया है। 110 जातियां हैं अति पिछड़ा, 112 जातियां हैं अति पिछड़ा वर्ग में।
एक सौ बारह। जी।
तो उनका ये कहना है कि जब इसकी आबादी इतनी है, इसका पॉपुलेशन या इतना, इतनी फीसदी जनसंख्या है इसकी, तो फिर इसी समाज से क्यों नहीं हो, दूसरे समाज से क्यों हो।
हम्म।
और उन्होंने यही नहीं कहा, बल्कि एक कदम आगे बढ़ते हुए ये भी कहा है कि नीतीश कुमार ने जो, हालांकि अति पिछड़े की आबादी सबसे ज़्यादा दिखाई गई है, लेकिन फिर भी उनको कम लग रहा है रामबली सिंह चंद्रवंशी को, जो कि आरजेडी के एमएलसी हैं, वो कह रहे हैं कि इसमें भी घालमेल हुआ है।
जी।
अगर सही में जातीय आंकड़ा, जातीय गणना सही तरीके से हुई है तो वार्ड वाइज किसकी कितनी संख्या है ये प्रकाशित किया जाए। नीतीश कुमार ने जानबूझ करके या एक जाति विशेष को लाभ पहुंचाने के लिए ऐसा किया है, ऐसा आरोप है। अब जिस तरीके से आरजेडी में भी या फिर एनडीए में भी सब लोग, सुनील कुमार पिंटू हो, जेडीयू के सांसद है सीतामढ़ी के, वो अपने समाज की, तेली साहू समाज की जो 2.81 फीसदी है उस पर भी आपत्ति जता रहे हैं कि उससे कहीं ज़्यादा आबादी है इनकी, फिर से गणना होनी चाहिए।
जी।
उपेंद्र कुशवाहा ने कहा है कि उनसे नहीं पूछा गया, रविशंकर प्रसाद ने कहा, पशुपति पारस कहते आ रहे हैं, चिराग पासवान ने कहा है। कुल मिलाकर के सब लोग या फिर उनके अखिलेश प्रसाद सिंह ने भी कहा कि कई लोगों का कॉल आया उनके पास, जो गड़बड़ी है उस पर गौर करना चाहिए।
जी।
अशोक चौधरी भी पासी समाज से आते हैं, उन्होंने भी कहा है कि कई लोगों का मेरे पास फ़ोन आया, कॉल आया, शिकायत आई। तो और प्रगति मेहता धानुक समाज से की आबादी को लेकर भी उन्होंने भी ये कहा है कि इसमें शायद कुछ गड़बड़ हुई है, इसको फिर से कराया जाए। तो कुल मिलाकर के जिन उम्मीदों के तहत ये सबसे पहले जातीय गणना कराए जाने, हालांकि वो एनडीए सरकार में पास हुआ था, लेकिन रिपोर्ट जारी की गई है कि इसका फायदा मिलेगा, इसका एडवांटेज मिलेगा और 2024 में इसका लाभ मिलेगा।
जी। जी।
अब कहीं ना कहीं वो दांव उल्टा पड़ता हुआ नजर आ रहा है, ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा।
जी।
इसलिए चूंकि कई तरीके से मांग उठ रही है कि अति पिछड़े को, बीजेपी भी मांग कर रही है कि अति पिछड़े को बनाया जाए, क्यों पिछड़ा ही रहेगा इतने साल से सीएम।
जी।
इससे पहले भी पंद्रह साल तक लालू राबड़ी की सरकार रही है, सत्रह अठारह साल से नीतीश कुमार राज कर रहे हैं, तो अब क्यों, जबकि सबसे ज़्यादा आबादी है।
जी।
और खुद ये लोग भी, नीतीश कुमार भी हों या फिर लालू यादव भी हों या तेजस्वी यादव भी, ये कहते आ रहे हैं कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी भागीदारी या हिस्सेदारी होनी चाहिए।
जिसकी जितनी संख्या उसकी उतनी भागीदारी।
तो अगर ऐसा ही रहा तो फिर आने वाले दिनों में जो कहा जा रहा है या जो प्रोजेक्ट करने की कोशिश हो रही है कि नीतीश कुमार को भी केंद्र की राजनीति में भेजा जाए, तेजस्वी यादव की ताजपोशी हो 2025 से पहले भी, उसमें कहीं ना कहीं अपने ही दल में, अपने ही गठबंधन में इसको लेकर जीत हो सकती है, जंग छिड़ सकती है, जिस तरीके से एक एक करके लोग सामने आ रहे हैं कि आखिर वो क्यों, हम क्यों नहीं।
जी।
तो ये कुल मिलाकर के ये सुखद संकेत नहीं है, अच्छे संकेत नहीं है। कम से कम नीति तेजस्वी यादव के लिए तो बिल्कुल नहीं, जो इस उम्मीद में बैठे हुए हैं, या फिर पिछली बार भी जो सरकार बनी थी 2020 में, कहा जाता है कि पंद्रह बीस हज़ार वोट और आता तो तेजस्वी यादव बिहार के सीएम होते, तो नेक्स्ट सीएम के तौर पर उन्हीं का नाम गिना जा रहा है।
जी।
लेकिन अब जिस तरीके से मांग उठती जा रही है, उनके लिए मतलब जोखिम भरा हो सकता है। उनको पद पे बिठाया जाना भी एक तरीके से कई लोगों को, उनके संगठन से जुड़े लोगों को भी नाराज़ कर सकता है।
तो सुना आपने किस तरीके से तेजस्वी यादव के उम्मीदों पर पानी फिरता हुआ नजर आ रहा है। आरजेडी के एमएलसी ने ये मांग कर दी है कि अति पिछड़ा वर्ग को के लोगों को मुख्यमंत्री बनाना चाहिए। आप देख रहे थे IVTV, धन्यवाद।